नमस्कार दोस्तों, मैं sonu और आप देख रहे हैं technical sonu tech channel. दोस्तों आज का video बहुत ज़्यादा यूजफुल है आप सभी प्लम्बर्स के लिए, आप चाहे नए हों या फिर पुराने हों। इस video में आज मैं आपको जगुआर का ये metropole यानी कि पुश वाल्व इंस्टॉल करना सिखाऊंगा। अभी दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे ये bathroom दिखाई दे रहा है, लग्जरी bathroom का फिटिंग होगा। सेपरेट video दूंगा मैं हर फिटिंग का, ठीक है। देख सकते हैं अटैच है ये Toilet और bathroom यहाँ पे बनेगा। इधर इस एरिया में डाइवर्टर आएगा, उसके बाद यहाँ पे दोस्तों बेसिन डाइवर्टर आएगा। उसके बाद अभी जो मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ दोस्तों वो ये है कि ये जगुआर का जो फ्लश है ना, यानी कि पुश वाल्व, वो यहाँ पे इंस्टॉल होगा। देख सकते हैं यहाँ पे कटिंग चिपिंग पूरा कंप्लीट हो गया है। अभी दोस्तों आज मैं आपको इसको इंस्टॉल करना सिखाऊंगा। उसके बाद यहाँ से ये मेन आउटलेट ऊपर निकलेगा, देख सकते हैं। तो अभी दोस्तों लग्जरी bathroom में जो मैं ये metropole लगाने वाला हूँ, इसका प्रॉपर तरीके से कनेक्शन कैसे किया जाता है, इसको किस तरह से फिट करें ताकि जो है प्रेशर वगैरह का या फिर पुश करने के बाद एयर वगैरह जैसा प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। और साथ में ही दोस्तों इसका सेपरेट लाइन डालना चाहिए या फिर एक ही आउटलेट आप निकालिए bathroom में, उससे जोड़ देना चाहिए, ठीक है। तो सब कुछ कन्फ्यूजन आज मैं क्लियर करूंगा, इसलिए आप लोग इस video को लास्ट तक देखते रहिए। और channel पर नया है तो channel को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि मेरी सभी video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपसे कोई भी अपडेट मिस ना होने पाए। तो अब दोस्तों चलिए, यहाँ पे ये जो जगुआर का पुश वाल्व है ना, इसको मैं अनबॉक्स करके सबसे पहले इसके बारे में आपको अवेयर करता हूँ, फिर उसके बाद इसको मैं इंस्टॉल करना सिखाऊंगा। अब देखिए ये जगुआर वाला बॉक्स है, देखिए इसको मैं यहाँ पे अनबॉक्स कर दिया हूँ, बॉक्स इधर हो गया। ये देखिए यहाँ पे सब इंस्ट्रक्शन मैनुअल दिया हुआ है, कौन कौन सा पार्ट है और इसको कैसे इंस्टॉल करना है, इसमें भी थोड़ा बहुत बताया हुआ है, ठीक है, प्रॉपर बताया है। यहाँ पे प्रेशर दिया हुआ है एक से चार बार तक, यानी वन से फोर बार तक। चलिए इसको मैं हटा दिया। प्रॉपर तरीका मैं आपको बताऊंगा आज इसको इसको कैसे इंस्टॉल करना है ताकि जो है किसी भी प्रकार का दिक्कत ना आए लास्ट में, ठीक है। देखिए अभी यहाँ पे जगुआर का ये metropole है, डेढ़ बाई सवा का है ये, ठीक है। सवा बाई सवा का भी आता है, लेकिन आपको वो नहीं यूज करना है, या फिर अगर आप चाहें तो लगा सकते हैं। तो देखिए ये डेढ़ इंच है, उसके बाद ये सवा है। और ध्यान दीजिए अगर सवा बाई सवा आप लगाना चाहते हैं तो उसको सवा से एक रिड्यूस करके लगाएंगे तो वो ज़्यादा बेटर होगा। जिस तरह से ये है दोस्तों, देखिए यहाँ पे इनलेट डेढ़ इंच है, आउटलेट यहाँ पे सवा इंच है। अब अगर यहाँ पे आउटलेट भी डेढ़ इंच अगर बनाता ना तो पूरा डेढ़ इंच पानी यहाँ पे निकलता नहीं और वही बीच में एयर आता है, ठीक है। तो इंस्टॉल करने के लिए देखिए यहाँ पे एक कैप दिया हुआ है, ये कनेक्टर है रिड्यूस करने के लिए। अभी ये भी डेढ़ है, और सॉरी इधर लगेगा ये। और ये देखिए ये सीपी फ्लांज है, इसका कवर है, ये वाशर है, ये तो अभी रख देता हूँ, ये टाइल्स के बाद लगेगा, इसको मैं रख देता हूँ।
अब देखिए इंस्टॉल करने के लिए देखिए मेरे पास यहाँ पे दो है, एक ब्रास एम टी ए है, एक ब्रास एफ टी ए है, ठीक है। ध्यान रखिए इसमें पी वी सी थ्रेड वाला नहीं चलेगा, ये ब्रास एम टी ए ही चलेगा। पी वी सी अगर आप लगाएंगे तो वो एक दो महीने में ही फट जाएगा और ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली है, ये एस्ट्राल का है। तो अब देखिए यहाँ पे इंस्टॉल करने के लिए ये देखिए यहाँ पे ये सवा इंच वाला ये कनेक्टर दिया हुआ है, इसको इस तरह से डालेंगे। इधर थ्रेड है तो इसमें दोस्तों ये अपना एफ टी ए कनेक्ट होगा सवा इंच वाला। और देखिए अंदर भी थ्रेड है, यहाँ पे इसके अंदर थ्रेड है, तो ये वाशर नहीं निकालना है, तो वाशर अगर निकाल देंगे तो लीक करेगा, ठीक है। देखिए अब ये यहाँ पे इस तरह से लगेगा। अगर आप यहाँ पे चाहें तो हल्का फुल्का टेपलान भी लगा सकते हैं, लेकिन अगर नहीं भी लगाएंगे तो भी चलेगा। ये यहाँ पे वाशर दिया हुआ लीक नहीं होने देगा, ठीक है। किसी भी प्रकार का कन्फ्यूजन ना हो इसलिए मैं थोड़ा सा यहाँ पे लगा देता हूँ। देखिए इसको मैं लगा दिया, लेकिन लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है। यहाँ पे इसको टाइट करेंगे, प्रॉपर टाइट कर लेना है। देखिए ये टाइट हो गया। अब यहाँ पे ये सवा इंच इस तरह से कनेक्ट होगा और अब यहाँ पे दोस्तों हम टेपलान को लगाएंगे। देखिए अब यहाँ पे दोस्तों मैं इधर टेपलान लगा लिया हूँ सवा इंच वाले में। अभी देखिए ये डेढ़ इंच का है, डेढ़ इंच एम टी ए है, इनलेट है ये। टेपलान यहाँ पे लगाएंगे दोस्तों। देखिए ये डेढ़ इंच का है तो कम से कम आपको 45 से 50 राउंड तक टेपलान को लगाना है। ध्यान रखिए टेपलान में बिल्कुल भी कमी आपको नहीं करना है। यदि आप ऐसा करते हैं तो लेके जाएगा, टाइल्स वगैरह दोस्तों तोड़ना पड़ जाएगा, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ेगा प्लम्बर्स होंगे उनके लिए भी और जो क्लाइंट होंगे उनके लिए भी, ठीक है। तो ध्यान रखिए टेपलान वगैरह आप लोग प्रॉपर ही लगाइए। देखिए अभी टेपलॉन लगा लिया यहाँ पे, पाइप रेंच से इसको प्रॉपर टाइट करेंगे। आप लोग दोस्तों वीडियो में बने रहिए लास्ट तक। अभी मैं आपको बताऊंगा इसको प्रॉपर तरीके से कैसे फिट करना है। सेपरेट लाइन लेंगे या फिर एक ही कनेक्शन से पूरा फिटिंग करेंगे, bathroom वाला भी और इसका भी। एक पाइपलाइन से करेंगे तो क्या दिक्कत आएगा, सेपरेट पाइपलाइन डालेंगे तो इसका क्या बेनिफिट होगा, सब कुछ अभी मैं आपको बता रहा हूँ। तो अब दोस्तों देखिए यहाँ पे ये जगुआर का Metropole है, ये पूरी तरह से रेडी हो गया है इंस्टॉल करने के लिए। यहाँ पे एफ टी ए और एम टी ए प्रॉपर में टाइट कर दिया, जहाँ पे टेपलॉन लगाना था लगा दिया। ये एफ टी ए है, प्रॉपर टाइट करना है। ये एम टी ए है, इसको भी मैं प्रॉपर टाइट कर लिया हूँ। अब देखिए यहाँ पे ये डेढ़ इंच वाला जो है ना, ये इनलेट है और जो प्रेस करने के बाद दोस्तों जो आउटलेट निकलेगा ना वो यहाँ से निकलेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दोस्तों ये सवा इंच आउटलेट क्यों निकाला जाता है, यहाँ से डेढ़ इंच पानी जाएगा, इन होगा। उसके बाद जब आप यहाँ से प्रेस करेंगे ना तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी रिड्यूस हो जाता है, चाहे वो टैप हो या फिर ये Metropole हो, कुछ भी हो। इसलिए यहाँ पे ये सवा इंच दिया गया है ताकि जो है बीच में एयर ना आए, जब आप पुश करें ना तो ये पूरा एक साथ बराबर पानी निकले, इसलिए यहाँ पे इसको ये रिड्यूस कर दिया गया है। तो ध्यान रखिए आप सवा बाई सवा का नहीं लगाएंगे, सवा बाई एक यूज कर सकते हैं और ये डेढ़ बाई सवा आप यूज कर सकते हैं। रेडी हो गया इंस्टॉल करने के लिए। एक बार इसको मैं आपको खोल के दिखाता हूँ।
देखिए कवर हटाया, प्रेस करने वाला यहाँ पे है, देखिए अभी नहीं काम करेगा, जब यहाँ पे पानी जाएगा तब ये हाइड्रोलिक बनेगा, ठीक है, हाइड्रो इसका तभी काम करेगा। तो दोस्तों अब देखिए मैं bathroom के अंदर आ गया हूँ, जहाँ पे ये मुझे Metropole इंस्टॉल करना था, इसको मैं इंस्टॉल कर दिया हूँ। प्रॉपर तरीके से आपको एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं Metropole को इंस्टॉल कर दिया हूँ मैं। अब मैं आपको बताऊंगा पाइपलाइन को इसको आपको कैसे टर्न करना है ताकि जो है प्रेशर में दिक्कत ना आए, ठीक है। उसके बाद इसका हाइट वगैरह क्या रखना है, कौन कौन सी बारीकियाँ ध्यान रखना आपको इसको फिट करते समय, चलिए मैं आपको बताता हूँ। अंदर आइए। अब देखिए यहाँ पे ये जो एरिया देख रहे हैं ये Toilet वाला एरिया है, Toilet वाला एरिया है ये, और इसके पीछे दोस्तों bathroom है, ठीक है। तो वहाँ से दोस्तों यहाँ पे मैं देख सकते हैं एल्बो लगा के सप्लाई लाइन ले लिया हूँ, कोल्ड वाटर सप्लाई लाइन है। यहाँ पे एक इंच का पाइप दिखा है, एक एल्बो दो एल्बो यहाँ पे लिया, यहाँ पे one by one by two का ब्रास टी दे दिया, उसके बाद यहाँ पे one by one by two का ब्रास एल्बो दे दिया, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे ये हो गया हेल्थ फ्यूसेट का पॉइंट। उसके बाद यहाँ पे ये हो गया टब में पानी भर के फ्रेश होने के लिए, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों इंडियन सादा सीट आएगा, ठीक है। तो इंडियन सादा सीट में दोस्तों फ्रेश होने के लिए यहाँ पे टब में पानी भरेंगे। हैंड जेट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं हेल्थ फ्यूसेट से, ठीक है, या फिर ये बहुत काम आएगा आपका फर्श धोने में, टाइल्स वगैरह धोने में गंदा हो जाता है तो इसलिए यहाँ पे दे दिया। अभी सबका हाइट मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इसका जो हाइट है इंडियन सादा सीट के लिए टब में पानी भर के फ्रेश होने के लिए टाइल्स वाले फ्लोर से कम से कम इसको आप रखेंगे चौदह इंच, मैक्सिमम इसको आप रखेंगे सोलह इंच, और वही सेम हाइट इसका भी है। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे इसको मैं इंस्टॉल कर दिया हूँ। देखिए अब ये पाइपलाइन दोस्तों यहाँ पे डेढ़ इंच है, ये वाला डेढ़ इंच है, इनलेट अपना जो टैंक से आ रहा है वो डेढ़ इंच है, और यहाँ पे ये सवा इंच का आउटलेट है, ठीक है। डेढ़ बाई सवा ही आप हमेशा यूज करेंगे। और मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, भारत का सबसे नंबर वन जो Metropole है ना वो जगुआर कंपनी ही बनाती है। देखिए ऊपर जा रहा है कूल वाटर सप्लाई लाइन, एक एल्बो दिया डेढ़ इंच का, उसके बाद ये दो पाइपलाइन आ रहा है दोस्तों पिछले वाले bathroom का, मास्टर bathroom का, फाइव वे डाइवर्टर का। आ, वो video अगर आपने नहीं देखा है तो जाइए अभी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करके आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे आया, उसके बाद चलिए ये सब का तो मैं बता दिया था उस video का, तो ये उसी का लाइन है, ये मोटर वाला जा रहा है, और ये दोस्तों ये उस bathroom का ये आउटलेट है, ठीक है। और डेढ़ इंच का ये आउटलेट है अपना Metropole वाला, ठीक है, ये जा रहा है। उसके बाद इस bathroom का ये वाला सवा इंच का आउटलेट है, तो इसका भी video दूंगा मैं अलग। ये video काफ़ी ज़्यादा लेंथी हो जा रहा है, इसलिए इस video में सिर्फ हम Metropole के बारे में टॉपिक कवर करेंगे, Metropole टॉपिक, ठीक है। देखिए ये डेढ़ इंच का है, एक एल्बो दे के इधर लिया मैं, इधर लेके यहाँ पे डाउन किया, उस तरह से यहाँ पे आया। अब देखिए यहाँ पे अभी ये पेंडिंग में है, कंप्लीट नहीं है, क्योंकि दोस्तों देखिए यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे W R P V C और ड्रेनेज पाइपलाइन डाला जाएगा। यहाँ पे सॉइल वेस्ट लाइन है, सॉइल मिट्टी हटा वगैरह को, सॉइल को हटा के उसके बाद यहाँ पे पॉइंट बनाया जाएगा। इंडियन सादा सीट को फिक्स करने के बाद या फिर फिक्स करते समय ही ये सवा इंच का आउटलेट उसमें डाला जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे ये पूरी तरह से इंस्टॉल है। अब हाइट इसका मैं आपको बता दूं, देखिए हाइट भी बता देता हूँ। और देखिए यहाँ पे अभी जो आप देख रहे हैं ना, इसका लाइन सेपरेट गया हुआ है टैंक के पास, ठीक है। देख सकते हैं, एक बार फिर से मैं आपको दिखा दूँ आपकी जानकारी के लिए। देखिए सेपरेट गया हुआ है, देख रहे हैं ना, ऊपर जा रहा है। तो देखिए सेपरेट डालने का फ़ायदा दोस्तों इसका ये है कि अगर देखिए मान लीजिए अभी ये bathroom है, एक पाइप से अगर आप जोड़ते हैं bathroom वाला एरिया, Toilet वाला एरिया, और अगर इसमें ख़राबी हो जाता है, ठीक है, अगर ख़राब हो जाता है तो आपको रिपेयर करने के लिए मेन गेट वाल बंद करना पड़ेगा ऊपर टैंक के पास या फिर जहाँ भी लगाए होंगे। तो कहने का मतलब है अगर एक आउटलेट से ये पूरा bathroom जोड़ेंगे, Toilet और bathroom, तो पूरा सप्लाई लाइन बंद हो जाएगा, bathroom आप यूज ही नहीं कर पाएंगे, ना Toilet यूज होगा ना ही bathroom यूज होगा। इसलिए कभी भी बेटर ये होता है दोस्तों, सबसे जो बेटर है वो ये है कि इसका लाइन आप सेपरेट डालिए, ठीक है। सेपरेट डालने में बहुत ज़्यादा कॉस्ट आता है। अगर आपका टैंक से bathroom का दूरी ज़्यादा है तो बहुत ज़्यादा कॉस्ट आएगा, क्योंकि डेढ़ इंच का पाइप है, बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है, महंगा होता है। उसके बाद ये देखिए अभी यही दोस्तों ये तकरीबन बाईस सौ रुपये का ये आता है Metropole. फिर यहाँ पे देख सकते हैं बाईस सौ रुपये का ये एम टी ए और एफ टी ए लगा, टोटल चौवालीस सौ रुपये कास्ट हो गया। उसके बाद पाइप का पाइप का खर्चा, ठीक है। तो आपकी इच्छा है, सबसे जो सस्ता पड़ेगा दोस्तों वो ये होगा कि यहाँ पे आप वॉल माउंटिंग फ्लश टैंक लगवा दीजिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इसका कुछ अलग ही बात होता है, उसमें प्रेशर बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा प्रेशर आता है। किसी भी तरह का कचरा होगा पूरा साफ हो जाएगा। तो ये Metropole यहाँ पे इंस्टॉल हो गया है। सेपरेट लाइन डालिए, सबसे बेटर होगा जब अगर आप डाल रहे हैं तो। हाइट इसका मैं बता दूं, देखिए टाइल्स वाले फ्लोर से दोस्तों इसको आप कम से कम चालीस इंच रखेंगे, मैक्सिमम इसको आप फोर्टी टू इंच पे रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो Metropole है जगुआर वाला, ये पूरी तरह से इंस्टॉल हो गया है। इस video में मुझे आपको ये अवेयर करना था कि ये जगुआर का Metropole यानी कि पुश वाल्व Flush valve कैसे इंस्टॉल करेंगे, इसका video पूरा हुआ। हमें उम्मीद है ये video आपको पसंद आया होगा और उम्मीद करता हूँ जो कुछ भी एक्सप्लेन किया हूँ सब कुछ समझ में आया होगा। समझने में या फिर आपके मन में और भी कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन टाइप करिए, उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा मैं। और साथ में ही आप लोग दोस्तों channel पर नए हैं, channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो channel को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि मेरी सभी video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपसे कोई भी अपडेट मिस ना होने पाए। इस video में दोस्तों बस इतना ही, मैं फिर मिलूंगा किसी अगले video में एक नए टॉपिक के साथ।